नमस्कार दोस्तों आपका मेरे चैनल में स्वागत है आज हम सिखने वाले हैं 3D में फिलेट और चांफर कैसे निकालते हैं और उसका यूज कैसे करते हैं तो आपने मेरे वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे पहले एक बॉक्स निकलेंगे के यह बॉक्स निकला मैंने करता हुं कि मुझे क्या करना है यह इसको फिलेट देना है तो इसके लिए मैं क्या करूँगा select करूँगा fillet तो ये age पर click करूँगा फिर उसके बाद right click यहाँ पर देखिए ये chain है loop है chain मतलब ये पूरा आपको जो उसका ये age ये age जो भी इसके round में जो age आती है वो age select करेंगे हम क्या करेंगे अभी radius देंगे यहाँ पर radius कितना है radius है 2 enter और enter और एक बार enter कीजिए ये देखिए ये radius आ गया तो आप इस तरह radius दे सकते हैं मैं अभी control z करता हो और मैं अभी chamfer लेता हो chamfer पर click कीजिए एक age पर click कीजिए right click करके यहाँ पर देखिए distance कितना है मुझे एक चाहिए दूसरी टाइप के distance दो चाहिए enter और enter ये देखिए chamfer ऐसा आ गया तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे अगले वीडियो आपको मिल सके thank you for watching